Hello Friends, Swagat hai aap sabhi ka aapke apne YouTube channel EXAM TRACKER में। दोस्तों, हम आज इस video में भारत के 28 राज्य तथा 8 केंद्र शासित प्रदेशों के वर्तमान में मुख्यमंत्री, राज्यपाल के बारे में जानेंगे। दोस्तों, हम इस video में राज्य के स्थापना, विधानसभा सीटें, लोकसभा सीट, राज्यसभा सीट और अन्य मुख्य जो जानकारियां हैं, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं, उनके बारे में भी कवर करते चलेंगे। दोस्तों, video थोड़ा सा लंबा जरूर होगा, लेकिन आप लोग अंत तक बने रहिए, आपको इस video से बहुत ही मदद मिलेगी। दोस्तों, इस video में आपको टोटल 12 सितंबर तक के अपडेट्स को कवर किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले राज्य से। पहला राज्य है इसमें, पहला राज्य है दोस्तों उत्तर प्रदेश, राजधानी इसकी लखनऊ। मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में योगी आदित्यनाथ, ये ऊपर चित्र में दिख रहे होंगे। वर्तमान में राज्यपाल हैं उत्तर प्रदेश के आनंदीबेन पटेल। स्थापना हुआ था 26 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश का। विधानसभा सीट में 104 है, विधान परिषद सीट है दोस्तों 100, लोकसभा सीट 80 है, राज्यसभा सीट 31 है। ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश द्विसदनात्मक राज्य है। भारत में कुल 6 द्विसदनात्मक राज्य है, वहाँ विधान परिषद भी होता है, उसके बारे में भी हम बताते चलेंगे। ठीक है, ये आपको मैप में उत्तर प्रदेश दिख रहा होगा। मैप में सभी राज्यों को मैं प्रदर्शित किया हूं ताकि आपको आपके दिमाग में ये फिगर बन जाए कि कौन सा राज्य कहां पर स्थित है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अगला राज्य देखते हैं। अगला राज्य है आपका, अगला राज्य है बिहार। बिहार की राजधानी दोस्तों पटना। मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, ये आपको ऊपर चित्र में दिख रहे होंगे। याद रखिएगा दोस्तों, ऊपर मैं मुख्यमंत्री को दिखाया हूं, नीचे राज्यपाल को। राज्यपाल है फागू चौहान। स्थापना हुआ था 12 मार्च सन 1912 को बिहार का। विधानसभा सीट है दोस्तों दो सौ तिरालीस, विधान परिषद में टोटल सीट है 75, लोकसभा सीट है 40 बिहार में, राज्यसभा सीट है 16। ध्यान दीजिएगा, ये भी द्विसदनात्मक राज्य है, बिहार आपको यहाँ दिख रहा होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है आपका पश्चिम बंगाल। तीसरा है पश्चिम बंगाल, राजधानी इसका कोलकाता। वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। वर्तमान में राज्यपाल हैं ला गणेशन, इनको अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है क्योंकि ये मणिपुर के भी मुख्य राज्यपाल हैं। ठीक है, स्थापना हुआ था पश्चिम बंगाल का 26 जनवरी 1950 को। विधानसभा सीट है टोटल दो सौ चौरानवे, लोकसभा सीट है 42, राज्यसभा सीट है 16। ये है आपका पश्चिम बंगाल। आगे बढ़ते हैं, अगला राज्य है आपका उड़ीसा। राजधानी है भुवनेश्वर, मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, राज्यपाल हैं गणेशी लाल और स्थापना हुआ था उड़ीसा का 1 अप्रैल सन 1936 को। विधानसभा सीट है टोटल 147, लोकसभा सीट है 21, राज्यसभा सीट है 10 उड़ीसा में। ये है उड़ीसा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है दोस्तों झारखंड। इसकी राजधानी है रांची। मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, ये चित्र में है। राज्यपाल है रमेश बैस। स्थापना हुआ था 15 नवंबर सन 2000 को। विधानसभा सीट टोटल 81 है, लोकसभा सीट 14 है, राज्यसभा सीट 6 है झारखंड से। ये आपको चित्र में दिख रहा होगा मैप में। अगला राज्य है आपका छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर। मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके। स्थापना हुआ था 1 नवंबर सन 2000 को। विधानसभा सीट 90 है, लोकसभा सीट 11 है, राज्यसभा सीट 5 है। यह है आपका छत्तीसगढ़। अगला राज्य है अगला राज्य है आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल हैं मंगू भाई सी पटेल। स्थापना हुआ था एक नवंबर सन उन्नीस सौ छप्पन को। विधानसभा में टोटल सीट है 230, लोकसभा सीट है 29, राज्यसभा सीट है 11। भारत के बीच में आपको मध्य प्रदेश दिख रहा होगा। अगला राज्य है अगला राज्य है उत्तराखंड। राजधानी है इसकी देहरादून और दूसरी राजधानी गैरसैंण है। याद रखिएगा, ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण है और शीतकालीन राजधानी देहरादून है। मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में पुष्कर सिंह धामी, राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह। स्थापना हुआ था 15 नवंबर सन 2000 को उत्तराखंड का। विधानसभा में टोटल सीट इकहत्तर है, लोकसभा सीट पाँच है, राज्यसभा सीट तीन है। आपको ये मैप में दिख रहा होगा उत्तराखंड। आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है हिमाचल प्रदेश। राजधानी है शिमला। मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर, राज्यपाल हैं विश्वनाथ अर्लेकर। स्थापना हुआ था 25 जनवरी सन उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश का। विधानसभा में टोटल सीट है अड़सठ, लोकसभा सीट चार है, राज्यसभा सीट तीन है। आपको मैप में भी दिख रहा होगा हिमाचल प्रदेश। अगला राज्य है अगला राज्य है पंजाब। राजधानी है चंडीगढ़। मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान, राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। स्थापना हुआ था एक नवंबर सन उन्नीस सौ छियासठ को। विधानसभा सीट 117 है, लोकसभा सीट तेरह है, राज्यसभा सीट सात है। ये है आपका पंजाब, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला राज्य है अगला राज्य है हरियाणा। राजधानी है इसकी चंडीगढ़। मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल हैं बंडारू दत्तात्रेय। स्थापना हुआ था एक नवंबर सन उन्नीस सौ छियासठ को। विधानसभा में टोटल सीट है नब्बे, लोकसभा सीट है दस, राज्यसभा सीट है पाँच। ये है आपका हरियाणा। आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है राजस्थान। मुख्यमंत्री सॉरी राजधानी है जयपुर। मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। स्थापना हुआ था 30 मार्च सन उन्नीस सौ उनचास को। विधानसभा सीट टोटल है राजस्थान में 200, लोकसभा सीट है 25, राज्यसभा सीट है 10। ये राजस्थान आपको मैप में दिख रहा होगा। आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है आपका गुजरात। गुजरात की राजधानी है दोस्तों गांधीनगर। मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत। स्थापना हुआ था एक मई सन उन्नीस सौ साठ को। विधानसभा सीट है एक सौ बयासी, लोकसभा सीट है 26, राज्यसभा सीट है 11। ये है आपके भूपेंद्र पटेल और ये है आचार्य देवव्रत। इसको याद रखिए, गुजरात ये है पश्चिम में भारत के। आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है महाराष्ट्र। राजधानी है मुंबई। मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे, ये चित्र में आपको दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी ये नीचे हैं। स्थापना हुआ था एक मई सन उन्नीस सौ साठ को। विधानसभा में टोटल सीट दो सौ अट्ठासी है, विधान परिषद में सीट अठहत्तर है। याद रखिएगा महाराष्ट्र भी द्विसदनात्मक राज्य है, यहाँ भी विधानसभा सीट है। लोकसभा में सीट अड़तालीस है, राज्यसभा में सीटों की संख्या उन्नीस है। ये है आपका महाराष्ट्र। आगे बढ़ते हैं।
अगला राज्य पंद्रहवां राज्य है गोवा। गोवा की राजधानी है पणजी। मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत, ये आपको दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं आपके पी एस श्रीधरन पिल्लई, ये नीचे हैं। स्थापना हुआ था 30 मई सन उन्नीस सौ सत्तासी को गोवा का। विधानसभा में टोटल सीट है 40, लोकसभा में सीट है 2, राज्यसभा में सीट है 1 आपके गोवा में। ये आपको छोटा सा डाट कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच में दिख रहा होगा जो गोवा है। आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है कर्नाटका। कर्नाटका की राजधानी है बेंगलुरु। मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई, ये ऊपर दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं थावर चंद्र गहलोत, ये नीचे हैं। स्थापना हुआ था आपके कर्नाटक का 1 नवंबर सन उन्नीस सौ छप्पन को। विधानसभा में टोटल सीट है 224, विधान परिषद में सीट है 75। याद रखिएगा कर्नाटक भी एक द्विसदनात्मक राज्य है। लोकसभा में सीट है 28, राज्यसभा में सीट है 12। ये है आपको कर्नाटक। आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है सत्रहवां राज्य है केरल। राजधानी है इसकी तिरुवनंतपुरम। मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन, आपको ऊपर ये दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान, ये नीचे चित्र में दिख रहे होंगे। स्थापना हुआ था 1 नवंबर सन उन्नीस सौ छप्पन को केरल राज्य का। विधानसभा में सीटें हैं 140, लोकसभा में सीट है 20, राज्यसभा में सीट है 9। केरल राज्य आपको मैप में दिख रहा होगा नीचे। आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है तमिलनाडु। राजधानी है चेन्नई। मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन। राज्यपाल हैं आर एन रवि, ए आर एन रवि नीचे हैं, एम के स्टालिन ऊपर हैं। स्थापना हुआ था 26 जनवरी 1950 को तमिलनाडु का। विधानसभा में टोटल सीट है 234, लोकसभा में सीट है उनतालीस, राज्यसभा सीट है 18। ये आपको दक्षिण में नीचे दिख रहा है तमिलनाडु। आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है उन्नीसवां राज्य है आंध्र प्रदेश। राजधानी है अमरावती। मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी, आपको ये दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिश्चंद्रन, ने नीचे हैं। स्थापना हुआ था 1 नवंबर सन उन्नीस सौ तिरपन को। ये भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। विधानसभा में सीटें हैं 175, विधान परिषद में सीटें हैं 50। याद रखिएगा विधान परिषद वाला राज्य है, यानी कि यहाँ भी द्विसदनात्मक राज्य है। लोकसभा में सीट है 25, राज्यसभा में सीट है 11 आपके आंध्र प्रदेश में। ये है आपका आंध्र प्रदेश। आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है तेलंगाना। तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद। मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव, ये चित्र में दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं तमिलसाई सौंदरराजन, ये नीचे चित्र में दिख रही हैं। स्थापना हुआ था 2 फरवरी सन 2014 के आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना है। विधानसभा में टोटल सीट है 119, विधान परिषद में सीटें हैं 40, ये भी द्विसदनात्मक राज्य है। लोकसभा सीट है 17, राज्यसभा सीट है 7। ये आपको तेलंगाना दिख रहा होगा मैप में। आगे बढ़ते हैं। इक्कीसवां राज्य है आपका त्रिपुरा। याद रखिए यहाँ से पूर्वोत्तर राज्य चालू हो गए, पूर्वी राज्य जिनको सेवन सिस्टर के नाम से जाना जाता है। तो त्रिपुरा है, त्रिपुरा की राजधानी है दोस्तों अगरतला। मुख्यमंत्री हैं माणिक शाह, मुख्यमंत्री हैं माणिक शाह, दिख रहे होंगे ऊपर। राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य, ये नीचे हैं। स्थापना हुआ था 21 जनवरी सन उन्नीस सौ बहत्तर को। विधानसभा में सीटें हैं 60, लोकसभा में सीट है 2, राज्यसभा सीट है 1। आपको ये छोटा सा दिख रहा होगा बांग्लादेश के बीच में त्रिपुरा, दो तरफ से घिरा हुआ है बांग्लादेश से। आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
अगला राज्य है आपका मिजोरम, राजधानी है आइजोल, मुख्यमंत्री हैं जोराम थंगा, ये आपको चित्र में दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं हरि बाबू कंभमपति, ये नीचे चित्र में है। स्थापना हुआ था जो मिजोरम का 20 फरवरी सन उन्नीस सौ सत्तासी को। विधानसभा में टोटल सीट 40 है, लोकसभा में सीट एक है, राज्यसभा सीट एक है। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा छोटा सा राज्य ये त्रिपुरा के बगल में है आपका मिजोरम। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तेईसवां राज्य है भारत का मणिपुर। मणिपुर की राजधानी है इम्फाल, मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह, ये ऊपर चित्र में हैं। राज्यपाल हैं ला गणेशन, ये नीचे हैं। स्थापना हुआ था 21 जनवरी सन 1972 को आपके मणिपुर का। विधानसभा सीट 60 है, लोकसभा सीट 2 है, राज्यसभा सीट 1 है। ये आपको मणिपुर दिख रहा होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है नागालैंड, राजधानी है इसकी कोहिमा, मुख्यमंत्री हैं नेफ्यू रियो। नेफ्यू रियो ये चित्र में आपको दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं जगदीश मुखी, इनको अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है, ये नीचे चित्र में है। स्थापना हुआ था 1 दिसंबर सन उन्नीस सौ तिरसठ को। विधानसभा सीट टोटल 60 है, लोकसभा सीट 1 है, राज्यसभा सीट 1 है नागालैंड में। ये आपको नागालैंड दिख रहा होगा, वो मणिपुर के जस्ट ऊपर है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू, ये चित्र में आपको दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं बीडी मिश्रा, ये नीचे चित्र में है। स्थापना हुआ था 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को अरुणाचल प्रदेश का। विधानसभा सीट है 60, लोकसभा सीट है 2, राज्यसभा सीट है 1 है अरुणाचल प्रदेश में। आपको चित्र में भारत में दिख रहा होगा पूरब में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है छब्बीसवां राज्य है मेघालय, राजधानी है इसकी शिलांग, मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा, ये चित्र में आपको दिख रहे होंगे। राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक, ये नीचे चित्र में दिखाया गया है। स्थापना हुआ था 21 जनवरी सन उन्नीस सौ बहत्तर को। विधानसभा सीट टोटल 60 है, लोकसभा सीट 2 है, राज्यसभा सीट 1 है आपके मेघालय से। मेघालय आपको ये दिख रहा होगा बांग्लादेश से सटा हुआ है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है असम, राजधानी है इसकी दिसपुर, मुख्यमंत्री है हेमंत बिस्वा शर्मा। हेमंत बिस्वा शर्मा ये चित्र में दिख रहे होंगे। राज्यपाल है आपके जगदीश मुखी, ये नीचे हैं। स्थापना हुआ था 26 जनवरी 1950 को आपके असम का। विधानसभा सीटें हैं 126, लोकसभा सीट है 14, राज्यसभा सीट है 7। आपको ये असम चित्र में दिख रहा होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है जो कि भारत का अंतिम राज्य भी है, यह है अट्ठाईसवां राज्य, राजधानी इसकी गंगटोक, मुख्यमंत्री है प्रेम सिंह तमांग, राज्यपाल है गंगा प्रसाद। स्थापना हुआ था 1 मई सन 1975 को। विधानसभा में टोटल सीट है बयास बत्तीस, लोकसभा में एक सीट है, राज्यसभा में एक सीट है आपके सिक्किम से। ये आपको नेपाल और भूटान के बीच में जो छोटा सा रेड कलर का डॉट दिख रहा है वही है आपका सिक्किम। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम लोग समझते हैं केंद्र शासित प्रदेश के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वर्तमान में कुल 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनके उपराज्यपाल और प्रशासक के बारे में हम लोग जानते हैं। पहले आठों राज्यों को देखते हैं। पहला राज्य है लद्दाख, दूसरा है जम्मू कश्मीर, तीसरा है चंडीगढ़, चौथा है दिल्ली, पांचवा है दादर और नगर हवेली, दमन एवं द्वीप, छठवां है लक्षद्वीप, सातवां है पुदुचेरी, आठवां है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अब चलिए इसके बारे में डिटेल में समझते हैं। पहला राज्य है आपका केंद्र शासित प्रदेश जो है लद्दाख, राजधानी है इसकी लेह, उपराज्यपाल हैं राधा कृष्ण माथुर, ये आपको चित्र में दिख रहे होंगे। स्थापना हुआ था इकतीस अक्टूबर सन 2019 को, किसका? लद्दाख का। विधानसभा सीट नहीं है दोस्तों यहाँ पर, लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट भी यहाँ नहीं है। आपको लद्दाख है रेड कलर का जो दिख रहा है ऊपर डार्क, वो लद्दाख है। याद रखिएगा इसमें रेड कलर का हल्का रेड दो इस तरफ दिख रहा है और इस तरफ भी दिख रहा है। इसको पीओके बोलते हैं, पाकिस्तान के कब्जे में है वर्तमान में, और इधर चीन के कब्जे में जिसको अक्साई चीन बोलते हैं। हालांकि ये पूरा लद्दाख का पार्ट है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है, अगला जो केंद्र शासित प्रदेश है आपका वो है जम्मू कश्मीर। राजधानी है इसकी श्रीनगर और जम्मू, दो राजधानियां इसकी, याद रखिएगा। ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर है और शीतकालीन राजधानी जम्मू है। मुख्यमंत्री अभी यहाँ पर नहीं नियुक्त हुए हैं। उपराज्यपाल हैं दोस्तों मनोज सिन्हा, इस चित्र में आपको दिख रहे होंगे। स्थापना हुआ था जो जम्मू कश्मीर का राज्य के रूप में 26 अक्टूबर सन उन्नीस सौ सैंतालीस को उसको पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था, स्पेशल राज्य भी दर्जा इसको रखा गया था। लेकिन 31 अक्टूबर सन 2019 को इसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया तथा इसके दो भाग में तोड़ दिए गए, एक लद्दाख बना, एक जम्मू कश्मीर। विधानसभा सीटें हैं टोटल तिरासी, यहाँ पर विधानसभा में टोटल सीट है तिरासी, लोकसभा सीट है पाँच, राज्यसभा सीट है चार आपके जम्मू कश्मीर में। ये आपको चित्र में दिख रहा होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है केंद्र शासित प्रदेश जो है चंडीगढ़। राजधानी है इसकी चंडीगढ़ ही है। प्रशासक है यहाँ के बनवारी लाल पुरोहित, ये चित्र में आपको दिख रहे होंगे। स्थापना हुआ था एक नवंबर सन उन्नीस सौ छाछठ को। विधानसभा सीट नहीं है, लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट भी नहीं है। ये आपको छोटा सा डाट जो दिख रहा है वही है चंडीगढ़, यहाँ प्रशासक होते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है आपका दिल्ली, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है। राजधानी है इसकी नई दिल्ली। मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, ये ऊपर चित्र में दिखाया गया है। उपराज्यपाल हैं विनय कुमार सक्सेना वर्तमान में, ये नीचे चित्र में दिखाया गया है। राज्य स्थापना हुआ था इसका एक नवंबर सन उन्नीस सौ छप्पन को इसको केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिला था। एक फरवरी उन्नीस सौ बानवे को इसको राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित कर दिया गया दिल्ली को। विधानसभा में टोटल सीट सत्तर है, लोकसभा सीटें हैं सात, राज्यसभा सीटें हैं तीन हैं। ये है आपका दिल्ली, छोटा सा रेड कलर का दिख रहा होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला राज्य है आपका केंद्र शासित प्रदेश है दादर एवं नगर हवेली एवं दमन और दीव। इसकी राजधानी दमन है। प्रशासक है यहाँ के प्रफुल्ल पटेल, प्रशासक है प्रफुल्ल पटेल, ये चित्र में दिख रहे होंगे। स्थापना हुआ था 26 जनवरी सन 2020 को। विधानसभा में सीट नहीं है दोस्तों, लोकसभा सीट दो है, राज्यसभा सीट भी यहाँ नहीं है। ये आपको छोटे छोटे डॉट्स जो दिख रहे हैं गुजरात और महाराष्ट्र के बीच में, यही है आपके दादर और नगर हवेली एवं दमन और दीव। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला राज्य है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की राजधानी कवारती है। प्रशासक है यहाँ के प्रफुल्ल पटेल, अतिरिक्त प्रभार है क्योंकि ये दादर और नगर हवेली के भी प्रशासक हैं। स्थापना हुआ था इसका एक नवंबर सन उन्नीस सौ छप्पन को। विधानसभा सीट नहीं है, लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट भी यहाँ नहीं है। याद रखिएगा इस गोले में जो रेड कलर के छोटे छोटे द्वीप दिख रहे हैं इन्हीं को मिलाकर बनता है आपका लक्षद्वीप। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सातवां केंद्र शासित प्रदेश जो है पुदुचेरी है, राजधानी इसकी है पुदुचेरी ही है। मुख्यमंत्री हैं एन रंगा स्वामी, आपको चित्र में दिख रहे होंगे। उपराज्यपाल हैं तमिलसाई सौंदरराजन, ये नीचे दिख रही हैं। स्थापना हुआ था सात फरवरी सन उन्नीस सौ तिरसठ को। विधानसभा में तीस सीट है, लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट एक है। आपको यहाँ छोटे छोटे जो डॉट्स दिख रहे हैं कई राज्यों में फैले हुए हैं, यही है, सबको मिलाकर पुदुचेरी होता है। यह है एनम आंध्र प्रदेश में है, कराईकल और पुदुचेरी जो है तमिलनाडु में है और माहे है केरल में। याद रखिएगा इन चारों राज्यों, चारों जिलों को मिलाकर एक राज्य केंद्र शासित प्रदेश बनता है जिसको पुदुचेरी बोलते हैं। अगला है दोस्तों आठवां राज्य है, आठवां केंद्र शासित प्रदेश जो है अंतिम है। यह केंद्र शासित प्रदेश है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। राजधानी इसकी पोर्ट ब्लेयर। उपराज्यपाल है इसके देवेंद्र कुमार जोशी, ये चित्र में दिख रहे होंगे। स्थापना हुआ था अंडमान निकोबार का एक नवंबर सन उन्नीस सौ छप्पन को। विधानसभा सीट नहीं है यहाँ, लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट भी यहाँ नहीं है। आपके बंगाल की खाड़ी में जो रेड कलर के द्वीप से दिख रहे हैं, यही सब मिलाकर के बनते हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। साथ में दोस्तों अगर इसी तरह के इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो पाना चाहते हैं तो EXAM TRACKER चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरह के बेहतरीन वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। Thank you for watching this video.